कोरोना वैक्सिनेशन को लेकर आज भी लोगों के जहन में कई ऐसे सवाल है जिनका जवाब उन्हें नहीं मिल रहा इसमें सबसे एहन सवाल है कि वैक्सिन लगने के बाद कितने दिनों तक तीके का असर रहता है आईए एक्सपर्ट से जानते हैं इसका जवाब तो एक्सपर्ट के मताबिक कोरोना महामारी से बचने के लिए वैक्सिन सबसे बहतर विकल्प है यह आपकी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉंग बनाता है जिससे बिमार होने का खत्रा कम हो जाता है हाला कि इसका असर हमेशा के लिए नहीं बल्कि कुछ निश्चित अवधी तक ही रहता है अमेरीकी सेंटर फॉर डिजिजिस कंट्रोल और प्रेवेंचन ने 4000 स्वास्ते कर्मियों और फ्रंट लाइन वरकर्स पर वैक्सिनेशन के बाद स्टेडी की है इसमें पाया गया है कि फाइजर बायोटेक की वैक्सिन 6 महिने तक लोगों को वाइरस से बचा सकती है जबकि अन्य कुछ वैक्सिन का असर 6 महिने से साल भर तक माना जा रहा है University of Maryland School of Medicine के वैक्सिन एक्सपर्ट्स ने कहा कि फिलहाल जो वैक्सिन उपलब्ध है उनका असर कम से कम एक साल रह सकता है लेकिन आगे चलकर कोरोना की नई वेरियंस चिंता की वजब बन सकते है क्योंकि अगर वाइरस के म्यूटिन्स बदलते हैं तो फिर वैक्सिन को भी अपडेट किये जाने की ज़रूरत पड़ेगी तो दोस्तों आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में कमें सेक्षिन में लिखके हमें जरूर बताए साथी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद